फॉस्ट जनरेशन फ्रॉम नाइंटीन फॉर्टी तू नाइंटीन फिटीस ओके इन दिस अ कंप्यूटर है विंग तू में पॉइंट्स तो फॉस्ट पॉइंट किया हमारा वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ आज़ा मेजर पीज उस टाइम के जनरेशन थी उसमें वैक्यूम ट्यूब्स का एक बहुत बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता था ठीक है और सेकिंड क्या थी फीचर उसकी अलार्ज स्पेस इस रिक्वायर टू हैंडल और उनको रखने के लिए चलाने के लिए बहुत बड़ा स्पेस चाहिए होता था लगबग एक पूरे रूम के बराबर ठीक है यह उसकी important features हैं तो first second generation हमारी क्या है 1956 to 1963 इसमें क्या होता है in this in computer transistors is used अब यहां पर vacuum tubes की जगहे transistors use होने लगे थे ठीक है ना यानिके थोड़ा development हुआ था ठीक है ओके यह थोड़ा ज्यादा efficient थे और ज्यादा work करने में सक्सम थे ठीक है capable थे third generation is 1964 to 1971 यानिके 1964 से 1971 में हमारी जनरेशन आई है in this IC IC means integrated circuits okay अब यहां पर transistors की जगे integrated circuits यूज होने लगे ठीक है these are much smaller to reduce the size of computer यह IC circuit या फिर integrated circuit इतने छोटे हुआ कर थे थे कि इनके development entering computer की generation को पूरे तरीके से change कर दिया था और अब जो हमारा computer था यह एक बहुत छोटे साइज में develop हो चुका था ठीक है next fourth generation 1972 to 2010 1972 से 2010 तक now in computers microprocessors comes in process अब की जो generation थी इसमें computer में microprocessors यूज होने लगे थे यानिके अब integrated circuits को भी यहां पर छोट दिया गया था microprocessor क्या होते हैं एक बहुत छोटी से chip होती है जो computer में CPU fan के नीचे लगी होती है CPU को ठंडा करने के लिए microprocessor ही हमारा CPU होता है ठीक है to keep faster and more efficient than other generation यह क्या होते हैं यह इछली तीनों generation में सबसे fast generation के computer हुआ करते थे जो आज भी desktop और laptop में आपको देखने को मिलते हैं next fifth generation 2010 to present यहनिके 2010 से लेके अब तक nowadays computer beginning to use AI AI means artificial intelligence it is an exciting technology that has many potential applications around the world it is also a must advanced technology okay आज की generation में computer में AI technology का use होने लगा AI technology means artificial intelligence यानिके पहली जो computer थे force generation तक वो diligence थे वो diligence मसीन थे यानिके वो खुद का decision नहीं ले सकते थे बट अब computer में ऐसे programs feed किये गए हैं कि वो थोड़ी थोड़ा ज्यादा development होने की वज़े से अपने आपको आने वाली situation के according ढाल सकते हैं ठीक है इस तेकनिसीन ने क्या हुआ आपको अपको आपको खाई